Hello everyone, I am Pawan from TCML and in this video हम आपसे बात करेंगे Foley Catheter और IV Cannulas के ऊपर। एंड देखिए, आपने एक चीज़ जरूर सुनी होगी कि 12 नंबर, 14 नंबर, 16 नंबर, 18 नंबर, 20 नंबर, तो मुझे इन नंबर का फोलीज ला के दो, इन नंबर का IV Cannulas ला के दो। ओवरऑल जो 12, 14, 16, 18, 20 है, इनका एक्चुअल मतलब क्या होता है, इसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। एंड सबसे पहले हम क्या करते हैं, इन दोनों फोलीज को ओपन कर लेते हैं। मैंने दोनों फोलीज को जो हमारे रेपर है उनसे बाहर निकाल लिया है। एंड ये वाला कौन सा है, this is orange colour. ये वाला कौन सा है, this is yellow colour. And देखिए, एक बात अपने दिमाग में रखना कि जो ये Foley Catheter होता है ना, ये क्या होता है, स्टराइल। ओवरऑल न्यू है कि इस फोलीज को हमें हाथ नहीं लगाना है, या फिर बोल दीजिए जब भी हम कोई पेशेंट के अंदर फोलीज डालते हैं तो इस पूरे के पूरे Foley Catheter को हाथ से टच नहीं करना है। ओके, एंड इसे हम कैसे ओपन करेंगे, तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ग्लव्स पहनेंगे दोनों हाथों में। Then उसके बाद क्या करेंगे, इसे ऐसे उठाएंगे और देखिए आपको यहाँ पर एक मार्क दिख रहा होगा इस पॉलीथीन के ऊपर, तो इस मार्क को ऐसे करके ऐसे खींचेंगे। ओके, देखिए मैंने तो क्या है ये फाड़ रखा है पहले से, तो मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पर एक वाइट टेप लगा रखी है। ओवरऑल क्या होता है, यहाँ पर ऐसे एक मार्क आता है डॉटेड, एंड जैसे ही आप इसे खींचोगे ना तो ये ऑटोमेटिक फट जाता है। और देखिए मैंने क्या बोला कि इस फोलीज को ऐसे हाथ से छूना नहीं है। एंड देखिए इस फोलीज को हम ऐसे ही अज्यूम कीजिए कि ये क्या है, पूरा का पूरा यूरिथ्रा है। तो यूरिथ्रा के अंदर हमने फोलीज डाला और जब हम फोलीज को यूरिथ्रा के अंदर डालेंगे तब भी हमें इस फोलीज को हाथ से टच नहीं करना है। एंड अब आप बोलेंगे कि सर हम इस फोलीज को हाथ से टच नहीं करेंगे तो ये आगे कैसे जाएगा, तो देखिए हम इसे आगे कैसे भेजते हैं, पॉलीथीन की मदद से। मतलब हम क्या करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, मतलब पॉलीथीन से ही हमें आगे धक्का देना है। देखिए इतना सारा बाहर निकल गया, और धक्का दिया, और धक्का दिया, और धक्का दिया, तो इतना देखिए बाहर निकल गया। ओवरऑल क्या है, फोलीज को डायरेक्ट टच नहीं करना है क्योंकि ये पूरा का पूरा क्या होता है, स्टेराइल होता है। ओके, एंड अब हम आते हैं इनके नंबरिंग के ऊपर कि ये वाला कौन सा है, this is orange colour, ये वाला कौन सा है, येलो कलर। तो देखिए आपने पढ़ा होगा कि 12 नंबर का, 14 नंबर का, 16 नंबर का, 18 नंबर का। तो देखिए 12, 14, 16, 18 ये क्या होते हैं। तो देखिए इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको एक लाइन अपने दिमाग में रखनी है, और वो लाइन क्या है कि जितनी भी नेचुरल ओपनिंग्स होती है ना, उनके अंदर क्या होता है, जैसे ही नंबर बढ़ेगा, मतलब 12, 14, 16, 18, 20 होगा, उस हिसाब से क्या होगा, इनका डायमीटर बढ़ेगा। डायमीटर मतलब कि मैंने इस फोलीज को यहाँ से काट दिया, इस फोलीज को भी यहाँ से काट दिया। एंड इधर क्या है, IV Cannula, मतलब इधर भी 12, 14, 18, 16, 20 इस टाइप से नंबरिंग होगी कलर के हिसाब से। तो ओवरऑल हमने क्या किया, इस IV Cannula को भी ऐसे काट दिया, इसको भी काट दिया, ऐसे काट दिया, ऐसे काट दिया, ऐसे काट दिया। एंड अब हम क्या देख रहे हैं, इनके डायमीटर। तो ओवरऑल जो वन लाइन थी वो क्या थी कि जितनी भी नेचुरल ओपनिंग्स होती है, जस्ट लाइक हमारा यूरिथ्रा हो गया, जस्ट लाइक हमारा माउथ हो गया, या फिर बोल दीजिए हमारा नोज हो गया, तो इन नेचुरल ओपनिंग्स के अंदर जो भी हम कैथेटर डालते हैं या फिर जो भी हम ट्यूब डालते हैं तो उनके यहाँ नंबर बढ़ने पर डायमीटर बढ़ता है।
मतलब 12 नंबर वाला थोड़ा कम डायमीटर का होगा, 14 वाला और बड़ा होगा, 16 वाला और बड़ा होगा, 18 वाला और बड़ा होगा, 20 वाला और बड़ा होगा। नंबरिंग बढ़ने पर डायमीटर बढ़ता है और किनका बढ़ता है? जिनको हम डालते हैं नेचुरल ओपनिंग्स के अंदर, यानी कि यूरिथ्रा के अंदर, माउथ के अंदर और नोज के अंदर। एंड इनमें से कौन सा है? फोलीज। यस, इसे हम कहाँ डालते हैं? यूरिथ्रा के अंदर, यानी कि इसे हम डालते हैं नेचुरल ओपनिंग्स के अंदर। मतलब कि 12, 14, 16, 18, 20, 12 वाला का डायमीटर इतना होगा और 20 वाले का डायमीटर बहुत बड़ा होगा, मतलब गोला काटने के बाद जो गोला आता है। जबकि जो IV Cannula होते हैं यहाँ पर क्या होता है? उल्टा होता है। उल्टा मतलब कि 12 वाला का डायमीटर बहुत बड़ा होगा क्योंकि इन्हें हम नेचुरल ओपनिंग्स में नहीं डालते हैं। अरे भाई, आपको अगर IV Cannula को डालना है तो ओवरऑल आप क्या करोगे? छेद करोगे। आप IV Cannula से अपनी ब्लड वेसल्स में जो वेन्स होती है उनमें छेद करोगे तो वो क्या है? नेचुरल ओपनिंग नहीं है। अबे नेचुरल मतलब यूरिथ्रा हो गया, नेचुरल ओपनिंग है, मुंह नेचुरल ओपनिंग है, जो हमने डाला वो नेचुरल ओपनिंग नहीं है, हमने खुद ने छेद किया है, हमने खुद ने ओपनिंग की है। तो जो नेचुरल ओपनिंग्स नहीं होती है उनमें उल्टा होता है, मतलब नंबर बढ़ने पर 12, 14, 16, 20 नंबर बढ़ने पर क्या होता है? डायमीटर कम होता है। मतलब IV कैनुलाज के अंदर जो 20 नंबर वाला होगा वो बहुत छोटा होगा, बहुत ही छोटा, एंड जो 12 नंबर वाला होगा वो बहुत ही बड़ा होगा। मतलब मैं डायमीटर की बात कर रहा हूँ, ओके। एंड इसे आप ऐसे भी समझ सकते हो कि ये देखिए इतना बड़ा डायमीटर है, इससे थोड़ा छोटा ये हो गया और बहुत छोटा ये हो गया, मतलब इधर से इधर डायमीटर घट रहा है, इधर से इधर डायमीटर बढ़ रहा है। एंड नेचुरल ओपनिंग्स में क्या होता है कि नंबर बढ़ने पर डायमीटर बढ़ेगा, मतलब 12 नंबर वाला, 14 नंबर वाला और this is 16 number वाला। ये किस में होता है? नेचुरल ओपनिंग्स वाले कैथेटर और ट्यूब्स के अंदर। जबकि अपोजिट मतलब कि ये 12 नंबर का है, ये 14 नंबर का है, ये 16 नंबर का है, ये किस में होता है? जो नेचुरल ओपनिंग्स नहीं होती है, यानी कि जस्ट लाइक IV Cannula हो गया, ये नेचुरल ओपनिंग नहीं है, मतलब नंबर बढ़ने पर डायमीटर घटेगा, 12 नंबर, 14 नंबर, 16 नंबर। I hope समझ गए होंगे। और ये गोला ये क्या है? जब आपने इसे काटा ना, फोलिज को यहाँ से काट दिया, फोलिज को यहाँ से काट दिया, तो हम डायमीटर देखेंगे ना, डायमीटर देखेंगे तो वो डायमीटर की बात कर रहा हूँ। एंड देखिए मैं आपको यहाँ पर फोलिज का दिखा भी देता हूँ। ये क्या है? ऑरेंज। ये क्या है? येलो। ऑरेंज कितने नंबर का होता है? यहाँ पे लिखा है 16 नंबर। और येलो कितने नंबर का होता है? ये होता है 20 नंबर। तो देखिए ये लिखा है यहाँ पे 20 नंबर, 20 एफ आर यानी कि फोलीज। और देखिए अब आप खुद सोचिए कि 20 वाला बड़ा होगा, 16 वाला छोटा होगा। ये 16 वाला है, ये 20 वाला है। एंड अब आप देखिए खुद। हाँ तो देखिए आपको अभी साफ साफ दिख रहा होगा कि जो मेरा राइट हैंड है जहाँ पर मैं उंगली घुमा रहा हूँ, this is yellow colour Foley's यानी कि 20 नंबर। एंड लेफ्ट वाले में कौन सा है? 16 नंबर यानी कि ऑरेंज। एंड देखिए 20 नंबर का डायमीटर बड़ा है, 16 वाले का छोटा है। क्यों है? क्योंकि नेचुरल ओपनिंग में नंबर बढ़ने पर बढ़ता है। तो ओवरऑल ऑफ कोर्स सब कुछ क्लियर हो गया होगा। एंड मैं इसकी इमेज भी डाल दूंगा अभी ताकि आपके लिए और भी क्लियर हो जाएगा। एंड जो IV Cannula होते हैं इनमें उल्टा होता है, तो एक बार मैं इनका भी दिखा देता हूँ आपको। तो पहले मुझे ये ओपन करने पड़ेंगे।
हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर सारे के सारे IV Cannula निकाल लिए हैं एंड मैं आपको यहाँ पर येलो और ग्रीन दिखा रहा हूँ। एंड देखिए जैसे मैं ग्रीन और येलो इन दोनों का कंपेरिजन करूँगा ना, तो आप खुद देखिए कि इनमें जो ग्रीन वाला है ना वो थोड़ा मोटा है और येलो वाला है वो क्या है, थोड़ा पतला है। मैं डायमीटर की बात कर रहा हूँ, ओके, आप देखना थोड़ा। हाँ तो देखिए आपको अभी साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि जो ग्रीन वाला है ना इसका डायमीटर कितना बड़ा है, मतलब इसका जो छेद है वो कितना बड़ा है, और येलो वाला है इसका छेद कितना छोटा है। ओवरऑल येलो वाले का आपको दिख भी नहीं रहा होगा शायद, बट ग्रीन वाले का आपको दिख रहा होगा। एंड मैं अभी फोटो लगा दूंगा साइड में ताकि आपको सब कुछ क्लियर हो जाए। ओवरऑल ग्रीन वाले का डायमीटर बड़ा है, बड़ा है मतलब इसका नंबर छोटा होगा, एंड येलो वाला इसका डायमीटर छोटा है यानी कि इसका नंबर बड़ा होगा। क्यों होगा? क्योंकि जो नेचुरल ओपनिंग्स नहीं होती है उनमें नंबर बढ़ने पर डायमीटर घटता है। एंड ग्रीन वाले का नंबर कितना होता है, अट्ठारह, एंड येलो वाले का कितना होगा, चौबीस, मतलब अट्ठारह गोज और चौबीस गोज। ओके, I hope आप समझ गए होंगे। हाँ तो देखिए अभी हमने ओनली कॉन्सेप्ट की बात की है कि जो बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस होता है इनका मतलब क्या होता है, ऐसी कौन कौन सी ट्यूब और कैथेटर होते हैं जिनका नंबर बढ़ने पर डायमीटर बढ़ता है, या फिर बोल दीजिए ऐसे कौन से ट्यूब और कैथेटर होते हैं जिनका नंबर बढ़ने पर डायमीटर घटता है। एंड अभी हमें IV Cannula की कलर कोडिंग की बात करनी है कि कौन से नंबर का कौन से कलर का होगा। और जो IV Cannula की कलर कोडिंग है इसका एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है, अगर वो आप समझ जाओगे तो सारी बातें आपके माइंड में परमानेंट सेट हो जाएगी। और इनकी डिटेल वीडियो हम जल्दी ही अपलोड करेंगे। एंड जो Foley Catheter है इसके ऊपर हमें दो बातें करनी है। पहली वाली बात क्या है कि इसका प्रोसीजर क्या होता है कि जो मेल या फीमेल पेशेंट है उसके अंदर हम फोलीज कैसे डालेंगे, क्या प्रोसीजर होता है। सेकंड नंबर क्या है, फोलीज का यूज़। एंड इन दोनों पर भी डिटेल वीडियो हम जल्दी ही अपलोड करेंगे। और आज की जो हमारी वीडियो है वो यहीं पर फिनिश होती है। बाय।